हाँ जी, hello everyone, welcome to health care wings youtube channel. आज हम बात करेंगे काली मिर्च यानी कि ब्लैक पेपर के बारे में। ये मार्केट में पाउडर और सीड्स दोनों फॉर्म में अवेलेबल होती हैं। ये तो इसके सीड्स होते हैं और ये पाउडर फॉर्म में होती है। जो ब्लैक पेपर यानी कि काली मिर्च है, इसके बारे में हर कोई जानता ही है। ऐसा कोई भी घर नहीं होगा जहाँ पे ब्लैक पेपर का यूज़ नहीं होता होगा या जिस किचन में ब्लैक पेपर नहीं अवेलेबल होगी।
So first health benefit is that कि ये कोल्ड एंड कफ यानी कि खांसी जुकाम जैसी प्रॉब्लम को दूर करने में हेल्पफुल है। अगर आपको खांसी जुकाम जैसी प्रॉब्लम है तो उसके लिए आपको दो ग्राम काली मिर्च का पाउडर लेना है, उसको गर्म दूध के साथ पी लेना है या इसके अलावा आप उसको मिश्री के साथ भी खा सकते हैं। और इसके अलावा आप साबुत काली मिर्च के बीज को आप मुंह में रखकर निगल सकते हैं या चबाकर खा सकते हैं। इससे खांसी जुकाम की प्रॉब्लम बहुत जल्दी दूर होती है। उसके अलावा आप इसको त्रिकटु के साथ यानी कि काली मिर्च, पिपली और शुंठी उस रूप में भी ले सकते हैं। उसको भी आप दूध के साथ ही लेना है आपको। एंड अदर देन दिस आप खांसी जुकाम के लिए ये कर सकते हैं कि 50 ग्राम दही लें, उसमें 15 से 20 ग्राम गुड़ डालें और एक से डेढ़ ग्राम काली मिर्च का पाउडर डालें और इन सभी को मिला लें और इसका मिक्सचर जो बना है उसको आप दिन में तीन से चार बार कंज्यूम करें। उससे भी जुकाम में बहुत जल्दी राहत मिलती है। And next health benefit is that कि ये दमा खांसी यानी कि ब्रोंकाइटिस जैसी प्रॉब्लम को ठीक करने में बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। उसके लिए आपको क्या करना है कि दो से तीन ग्राम काली मिर्च का पाउडर लेना है, उसको शहद या घी में मिला लेना है और इसे सुबह शाम चाटना है। इससे नॉर्मल खांसी या फिर किसी भी टाइप का दमा हो या फिर अपने चेस्ट में किसी भी प्रकार का दर्द हो जो कि सर्दी जुकाम या दमे की वजह से हो रहा है, और इसके अलावा फेफड़ों में जमा हुआ कफ बहुत जल्दी निकल जाता है। और दूसरा भी ये है कि आप 200 मिलीलीटर गाय के दूध में 2 ग्राम काली मिर्च के पाउडर को पकाकर अच्छे से उबाल कर भी पी सकते हैं। उससे भी ब्रोंकाइटिस जैसी प्रॉब्लम में बहुत मदद मिलती है। नेक्स्ट वन इज़ दैट कि अगर आपको बार बार खांसी आती है और कुछ भी फूड कंजप्शन में प्रॉब्लम हो रही है तो उसके लिए आप दिन में दो से तीन बार काली मिर्च का काढ़ा बनाकर उससे आप कुल्ला भी कर सकते हैं। एंड उसके अलावा अगर आपके गले में खराश रहती है तो उसके लिए आप दो से तीन काली मिर्च को मुंह में रखकर अगर चूसते हैं तो उससे भी बहुत ज़्यादा लाभ मिलता है। And next health benefit is that कि एक स्टमक से रिलेटेड किसी भी टाइप की प्रॉब्लम जैसे कि गैस्ट्राइटिस, इनडाइजेशन।
गैस, एसिडिटी, इन सभी प्रॉब्लम्स में भी बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है। तो उसके लिए आपको क्या करना है, दो से तीन ग्राम काली मिर्च के पाउडर को एक कप छाछ के साथ सुबह खाली पेट लेना है, जिससे कि ये प्रॉब्लम ठीक हो जाती है। एंड अदर देन दिस आप ये एक चीज़ कर सकते हैं कि एक कप पानी में आधा नींबू निचोड़ लें और उसमें पाँच से छः काली मिर्च के पाउडर को मिलाकर खा सुबह और शाम खाना खाने के बाद उस पानी को पिएं। इससे पेट में गैस, भूख का ज़्यादा लगना या कम लगना, ऐसी प्रॉब्लम्स भी ठीक होती हैं। एंड नेक्स्ट वन इज़ कि काली मिर्च, सौंठ, पीपली और हरड़ का चूर्ण, इन सभी को मिलाकर अगर आप शहद के साथ खाते हैं या फिर इसका काढ़ा बनाकर पीते हैं तो इससे इनडाइजेशन और पेट में गैस बनने वाली प्रॉब्लम बहुत जल्दी दूर हो जाती है। एंड अदर देन दिस काली मिर्च Weight loss करने में, diabetes जैसी प्रॉब्लम में और अपने इंटेस्टाइन में किसी भी टाइप की इन्फ्लामेशन या इंटेस्टाइन में जो जमी हुई गंदगी होती है उसको दूर करने में, कॉन्स्टिपेशन जैसी प्रॉब्लम्स को दूर करने में और उसके अलावा स्किन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम होती है, इन सभी प्रॉब्लम्स को दूर करने में भी हेल्पफुल है। सो, अगर हम अपने आप को हेल्थी रखना चाहते हैं तो हमें रोज़ाना सुबह शाम अपने खाने में एक एक चुटकी काली मिर्च की ज़रूर यूज़ करनी चाहिए, जिससे कि हमें बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं और हमारा कई सारी बीमारियों से बचाव भी होता है। और ये इम्यूनिटी बूस्टर के रूप में तो बहुत अच्छा काम करती है।